Hello friends, welcome to my YouTube channel. आप सभी का आज के इस वीडियो लेक्चर में स्वागत है। चलिए हम लोग एक्सरसाइज अभ्यास 12 को स्टार्ट करते हैं। जो पहला क्वेश्चन है हमारा, विभिन्न प्रकार के खातों के नाम लिखिए। तो विभिन्न प्रकार के खातों के जो नाम पूछा है, तो इसमें हम लोग जानते हैं बैंकों में हम कई तरह के खाते खोल सकते हैं, जिनमें से कुछ प्रमुख खाते निम्नवत हैं। ठीक है, पहला जो है बचत खाता, जिसको हम लोग सेविंग बैंक account बोलते हैं। ठीक है, दूसरा है चालू खाता, जिसको हम लोग करंट account बोलते हैं। तीसरा है सावधि जमा खाता, जिसको हम लोग फिक्स डिपॉजिट account बोलते हैं। और चौथा है आवर्ती, जिसको हम लोग संचयी जमा खाता, ठीक है, इंग्लिश में कहें तो रिकरिंग डिपॉजिट account. ठीक है, और पांचवा है अल्पसंख्यक का खाता, जिसको हम लोग मिनोर account बोलते हैं। ठीक है, तो यदि आप लोगों को इसकी फुल डिटेल में, ठीक है, वीडियो चाहिए तो आप लोग कमेंट ज़रूर कीजिएगा। ठीक है, तो मैं आप लोगों के इस खातों के प्रकार के बारे में डिटेल से समझा दूंगा। ठीक है, और फिर दूसरा हमारा क्वेश्चन है, चेक क्या होते हैं, चेक के प्रकार लिखिए। तो इस तरीके से क्या है, <clears throat> check check एक शर्त रहित आज्ञा पत्र होता है। चेक क्या होता है, एक शर्त रहित आज्ञा पत्र है जो संबंधित खाते से रुपया निकालने के लिए काम आता है। <clears throat> ठीक है, वो चेक निम्न तीन प्रकार के होते हैं। चेक निम्न तीन प्रकार के होते हैं। नंबर एक, वाहक चेक या धारक चेक जिसको बोलते हैं, या बियरर चेक भी कहते हैं। ठीक है, दूसरा है आदेशिक चेक, जिसको हम लोग आर्डर चेक बोलते हैं। तीसरा है रेखांकित चेक, जिसे हम लोग क्रॉस चेक भी कहते हैं। ठीक है, चलिए हम क्वेश्चन नंबर तीन पर चलते हैं। हेलो फ्रेंड्स, जैसा कि आप सभी को क्वेश्चन नंबर तीन दिख रहा होगा, एक बचत चेक की पासबुक में दर्ज की गई प्रविष्टियां निम्नांकित हैं। यदि ब्याज दर चार प्रतिशत वार्षिक हो, नवंबर माह के अंत में मिलने वाले ब्याज का परिकलन कीजिए। ठीक है, दिनांक दिया है, ठीक है, एक नवंबर से आपका स्टार्ट है और तीस नवंबर तक आपका दिया है, पूरे मंथ का दिया है। और विवरण दे दिया है, आहरित राशि दे दी है, जमा की गई राशि दे दिया, खाता शेष दे दिया है। ठीक है, तो इस तरीके से हमें यहाँ से ब्याज की परिकल्पना करना है। तो चलिए हम लोग देखते हैं यहाँ से ब्याज की परिकल्पना कैसे करते हैं। ठीक है, तो यहाँ से एक नवंबर, ठीक है, एक नवंबर से यदि देखा जाए, एक नवंबर से नौ नवंबर, ठीक है, यदि देखा जाए एक नवंबर से दस नवंबर के बीच का जो अंतराल है, है ना, तो बीच का जो अंतराल है कितने दिनों का है, नौ दिनों का है। तो हम लोग क्या करेंगे, नौ दिनों का हम लोग दैनिक अवशेष निकालेंगे। नौ दिनों का आपका क्या निकालेंगे, दैनिक अवशेष, दैनिक अवशेष। तो नौ दिनों का आपका दैनिक अवशेष, ठीक है। तो इस तरीके से यदि हम लोग देखें तो नौ दिनों का दैनिक अवशेष हो जाएगा आपका, दिया है यहाँ से नब्बे हज़ार दे दिया है आपका, और गुणे क्या करेंगे, नौ। तो इस तरीके से आपका आ जाएगा आठ लाख दस हज़ार। कितना आ जाएगा, आठ लाख दस हज़ार, ठीक है। तो इसी तरीके से हम लोग आगे देखते हैं। अब लिखा है दस नवंबर से, ठीक है, चौदह नवंबर तक का यदि अंतराल देखा जाए तो दस से पंद्रह के बीच का जो अंतराल है कितने का है, दस से पंद्रह, तो ये आपका है पाँच दिनों का। कितने दिनों का है, पाँच दिनों का। तो हम लोग पाँच दिनों का निकालेंगे दैनिक अवशेष। पाँच दिनों का क्या निकालेंगे, दैनिक अवशेष, ठीक है। जो पाँच दिनों का आपका दैनिक अवशेष होगा, ठीक है, यहाँ पर दिया है आपका एक लाख दस हज़ार। कितना है, एक लाख दस हज़ार। अब पाँच से हम लोग जब गुणा कराएंगे तो ये आपका हो जाएगा पाँच लाख पचास हज़ार, ठीक है। इस तरीके से हम लोगों का ये हो जाएगा। इसके बाद हम लोग देखते हैं, ठीक है, पंद्रह नवंबर से उनतीस नवंबर, पंद्रह नवंबर से तीस नवंबर के बीच का जो अंतराल यदि हम लोग देखें तो यहाँ से हो जाएगा पंद्रह दिनों का। कितने दिनों का, पंद्रह दिनों का। तो हम लोग पंद्रह दिनों का दैनिक अवशेष निकालेंगे। पंद्रह दिनों का क्या निकालेंगे, दैनिक अवशेष। पंद्रह दिनों का हम लोग जब दैनिक अवशेष निकालेंगे तो ये हमें दे दिया है एक लाख तीन हज़ार। कितना दे दिया है, एक लाख तीन हज़ार दे दिया है। इस तरीके से हम लोग इसमें पंद्रह से जब गुणा कराएंगे तो ये आपका आ जाएगा पंद्रह लाख पैंतालीस हज़ार, ठीक है। और अब हम लोग देखते हैं यहाँ से तीस नवंबर, तो यहाँ एक दिन का अंतराल है, तो इसका दैनिक अवशेष निकालेंगे। का दैनिक अवशेष। जब हम लोग दैनिक अवशेष निकालेंगे तो ये आपका है एक लाख नौ हज़ार नौ सौ। ठीक है, एक दिन का दैनिक अवशेष तो आपका हो जाएगा एक लाख नौ हज़ार नौ सौ। ठीक है, अब हम लोग क्या करते हैं यहाँ से, अब मूलधन, ठीक है, मूलधन क्या होता है, कुल दैनिक अवशेष। हम लोग यहाँ से जानते हैं मूलधन, मूलधन जो हो जाता है आपका कुल दैनिक अवशेष, क्या हो जाता है, कुल दैनिक अवशेष, दैनिक अवशेष। तो इस तरीके से आपका ये हो जाएगा और फिर आपका बराबर यहाँ से आ जाएगा तीस लाख चौदह हज़ार नौ सौ रुपये। ठीक है, तो अब हम लोग क्या है, और हमें दर जो दे दिया है, हम लोग जानते हैं यहाँ से हमें दर दे दिया है, दर कितना है, चार प्रतिशत वार्षिक है, क्या है, वार्षिक है। ठीक है, और यहाँ से यदि हम लोग समय की बात कर लें तो समय बराबर दे दिया है एक बटा तीन सौ पैंसठ, तीन सौ जो समय हमारा होता है वो तीन सौ पैंसठ, मतलब एक बटा तीन सौ पैंसठ, मतलब तीन सौ पैंसठ दिनों में एक दिन का आपको समय, मतलब हर एक दिन का आपको निकालना रहता है। तो इस तरीके से हम लोग जानते हैं ब्याज। तो ब्याज बराबर आपका फार्मूला होता है मूलधन गुणे दर गुणे समय बटे कितना होता है, सौ। ठीक है, इस तरीके से ये आपका क्या होता है, फार्मूला होता है। ठीक है, तो अब हम लोग इस फार्मूले में वैल्यू पुट कर लेते हैं। तो इस तरीके से हम लोग जब देखते हैं तो आपका मूलधन क्या है, तीस लाख यहाँ से है, तीस लाख चौदह हज़ार नौ सौ। दर आपको दे दिया चार, समय यदि देखा जाए तो एक बटा पैंसठ है। ठीक है, तो ये एक ऊपर हो जाएगा और आपका नीचे तीन सौ पैंसठ कितना हो जाएगा, नीचे हो जाएगा। तो सौ गुणे कितना हो जाएगा, तीन सौ पैंसठ। तो इस तरीके से हम लोग जब इसको सॉल्व करेंगे, ठीक है, तो यहाँ से हम लोग देखेंगे ये दो जीरो से ये दो जीरो आपके कैंसिल हो जाएंगे। तो यहाँ से हम लोग इसको लिख सकते हैं। ठीक है, जब हल करेंगे तो आपका आ जाएगा एक लाख बीस हज़ार पाँच सौ छियानवे बटे कितना? तीन सौ पैंसठ। ठीक है, जब इसको हम लोग हल करेंगे तो ये आपका आ जाएगा तीन सौ तीस दशमलव चार रुपये। ठीक है, तो यही आपका क्या हो जाएगा? ब्याज हो जाएगा। ठीक है, आपको इतना सॉल्व करना है, काटना काटना पीटना पड़ेगा, इस वजह से फिर आपका आ जाएगा। ठीक है, आप लोग ध्यान से एक बार देख लीजिए इस क्वेश्चन को। मिस्टर एक्स मिस्टर एक्स की बैंक पासबुक में दर्ज की गई प्रविष्टियों के आधार पर जून सन 2017 के अंत में कितना ब्याज मिलेगा? यदि ब्याज दर तीन दशमलव पाँच प्रतिशत वार्षिक है। दिनांक छः छः जून से लेके, ठीक है, आपको तीस जून तक के दिया गया है, ठीक है। तो इस तरीके से विवरण है आपका, देख लीजिए। आहरित राशि है, जमा की गई राशि, फिर खाता शेष है, ठीक है। तो यहाँ से हम लोग देखते हैं छः जून से देखते हैं, यदि ग्यारह जून, छः जून से बारह जून के बीच का यदि मैं अंतर देखूँ तो कितने का अंतर आ रहा है? छः दिन का अंतर आ रहा है। तो इसलिए ग्यारह तारीख तक आपका ही रहेगा। तो छः दिन का जो दैनिक अवशेष आपका मिलेगा, ठीक है, तो छः दिन का आपका जो दैनिक अवशेष होगा, तो हम लोग इसको जब देखते हैं तो ये आपका है एक लाख पचास हज़ार, ठीक है। तो इस तरीके से एक लाख पचास हज़ार है आपका दैनिक अवशेष, और इसमें हम लोग छः से जब गुणा कराएंगे तो ये आपका आ जाएगा नौ लाख, ठीक है, कितना आ जाएगा? नौ लाख। इसी तरीके से हम लोग देखते हैं बारह बारह जून से अट्ठारह जून के बीच का जब अंतर देखेंगे तो कितने का आएगा? छः दिन का, लेकिन कहाँ तक? सत्रह तारीख तक ही रहेगा। तो इसलिए इसका जो दैनिक अवशेष बन जाएगा एक लाख आपका है सैंतालीस हज़ार, ठीक है। जब एक लाख सैंतालीस हज़ार है तो इस तरीके से हम लोग इसमें भी छः से जब गुणा कराएंगे तो ये आपका आ जाएगा आठ लाख बयासी हज़ार, ठीक है। इस तरीके से आपका हो जाएगा, ठीक है। और चलिए हम लोग आगे देखते हैं।
और क्या है आपका आ, मतलब अट्ठारह जून से यदि देखा जाए तीस जून तक, अट्ठारह जून से यदि तीस जून के बीच का अंतर देखा जाए तो कितने दिन का रहा, बारह दिन का। तो इसलिए बारह दिन का जो आपका दैनिक अवशेष हो जाएगा तो ये आपका हो जाएगा, देखो दिया है एक लाख चौवन हज़ार, ठीक है। तो इस तरीके से यदि हम लोग इसमें बारह से जब गुणा कराएंगे तो ये आपका आ जाएगा अट्ठारह लाख अड़तालीस हज़ार, ठीक है। इसी प्रकार हम लोग आगे देखते हैं तीस जून, है ना, तो एक ही दिन होगा तो इस वजह से एक दिन का आपका जो दैनिक अवशेष आ जाएगा वो दिया है एक लाख छाछठ हज़ार। इस तरीके से हम लोग एक से जब गुणा कराएंगे तो ये आपका इतना ही रहेगा एक लाख छाछठ हज़ार, ठीक है। अब हम लोग क्या करते हैं, जो मूलधन होता है आपका, ठीक है, जिसको हम लोग मूलधन बोलते हैं, तो मूलधन क्या होता है बताया गया है आपको। मूलधन जो होता है वो कुल दैनिक अवशेष होता है। क्या होता है, कुल दैनिक अवशेष, ठीक है। जो मूलधन होगा वो कुल दैनिक अवशेष होता है। तो इस तरीके से हम लोग दैनिक अवशेषों को जोड़ लेते हैं, ठीक है। तो इस तरीके से हम लोग इन सभी को जब जोड़ते हैं, जोड़ने के बाद जो आपका आंसर आएगा तो आपका आएगा सैंतीस लाख छियानवे हज़ार, ठीक है। तो इस तरीके से इसको जोड़ने पर आएगा। और हम लोग जब और यहाँ से हमें क्या क्या दे दिया है वो चीज़ हम लोग देखते हैं। तो यहाँ से हमें दर दे दिया है, दर लेकिन कितनी है, ठीक है, दर देखा जाए तो यहाँ से तीन दशमलव पाँच प्रतिशत आपका है वार्षिक, ठीक है। तो इस प्रकार सभी बैंकों का अलग-अलग होता है। तो इस तरीके से हम लोग यहाँ से हल करते हैं। जो ब्याज, तो ब्याज बराबर आपका फार्मूला होता है मूलधन गुणे दर गुणे समय बटा कितना, सौ, ठीक है। और यहाँ पर हमने एक चीज़ आपको नहीं बताई, यहाँ से समय, समय जो क्या हो जाएगा आपका, समय वही जो होता है एक बटा तीन सौ पैंसठ, ठीक है। तो इस तरीके से जब हम लोग इसको हल करेंगे तो यहाँ से वैल्यू हम लोग रख लेते हैं। तो मूलधन आपका है सैंतीस लाख छियानवे हज़ार दर आपकी है तीन दशमलव पाँच। समय एक बटा तीन सौ पैंसठ जब रखेंगे तो एक ऊपर आ जाएगा और आपका तीन सौ पैंसठ कहाँ से आ जाएगा? नीचे आ जाएगा। तीन सौ पैंसठ आपका कहाँ जाएगा? नीचे। तो सौ गुणे आपका तीन सौ पैंसठ। जब इसको हम लोग हल करेंगे, ठीक है, तो अब यहाँ से हम लोग क्या करते हैं, एक दशमलव यहाँ पर है, दशमलव को जब हटाएंगे तो आपका एक जीरो और बढ़ जाएगा, ठीक है। तो इस प्रकार हम तीन जीरो से तीन जीरो को कैंसिल कर देंगे। जब कैंसिल कर देंगे तो यहाँ से हमारा आंसर आ जाएगा, ठीक है, कितना बच जाएगा, तीन हज़ार सात सौ छियानवे गुणे पैंतीस, ठीक है, और बटे में आपका बच जाएगा तीन सौ पैंसठ, तीन सौ पैंसठ। तो इस तरीके से जब हम इसको हल करेंगे तो यह हमारा आ जाएगा तीन सौ चौंसठ, ठीक है, तीन सौ चौंसठ रुपये आपका ये आ जाएगा, ठीक है। इसको हल करने पर ये आपका बन जाएगा, ठीक है। आप लोग ध्यान से देख लीजिए, ठीक है। कोई डाउट हो तो कमेंट बॉक्स में कमेंट ज़रूर कीजिएगा, ठीक है। यदि वीडियो पसंद आती है तो लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब ज़रूर करें। Thank you, जय हिंद।